तो हेलो व्यूअर्स, आज हमारे पास में जो डिवाइस है Vivo V30e 5G smartphone की रिटेल फोन है और इस वीडियो में इसी Vivo V30e 5G smartphone को unboxing करके इसी smartphone के बारे में बात करने वाले हैं। Eight GB RAM one twenty eight GB ROM variant के साथ मेरे पास ये रिटेल फोन है और काफी मजेदार डिवाइस है और रेड कलर में ये smartphone है, वेलवेट रेड कलर। अब चलिए इसी Vivo V30 smartphone को अनबॉक्स कर लेते हैं और जैसे ही अनबॉक्स करते हैं कुछ इस तरीके से हमें फोन दिखाई देता है, मस्त कलर के साथ में रेड कलर दिखाऊंगा। बाकी कंटेंट बॉक्स के अंदर देखा जाए तो यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंटेशन देखने को मिलता है और ये रहा दोस्तों एक ट्रांसपेरेंट केस कवर, इसके अलावा type A to type C cable और इसी केबल के अलावा यहाँ पे सिम इजेक्टर भी दिखाई दे रहा है और आखिरकार ये 44 वाट का वीवो का फ्लैश चार्जर। अब चलिए Vivo V30e 5G smartphone को देखते हैं। यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से खूबसूरत लुक्स एंड डिजाइन के साथ हमें Vivo V30e 5G smartphone दिखाई दे रहा है। स्मार्टफोन की जो फास्ट लुक, फास्ट इंप्रेशन है बहुत ही बढ़िया है। स्मार्टफोन की बैक बॉडी में डुअल कैमरा सेटअप दिया गया है, साथ में फ्लैश है और वीवो का ब्रांडिंग भी देखने को मिलता है। तो ओवरऑल स्मार्टफोन की लुक्स, डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, खूबसूरत फोन है और खास करके जो कलर है वो भी काफी मस्त है। डिवाइस में अलग अलग कलर देखने को मिल जाता है। ये जो मेरे पास कलर है ये है वेलवेट रेड कलर। इसके अलावा डिवाइस में सिल्क ब्लू और एक कलर देखने को मिलता है। और इसी smartphone में दो अलग अलग वेरिएंट है, eight G B one twenty eight G B और eight G B two fifty six G B. Overall looks, design, build quality smartphone की काफी मस्त है, काफी बेहतरीन है। और इसी smartphone की जो वेट है 179 ग्राम इस फोन की वेट है और जो थिकनेस है 7.7 एम एम थिकनेस के साथ ये smartphone. Smartphone की जो बैक बॉडी है glass back body and plastic frame के साथ ये smartphone है। और इसी smartphone में हमें I P sixty four dust and water resistant देखने को मिलता है। तो ओवरऑल smartphone की लुक्स, डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छा है। कैमरा पार्ट देखिए किस तरीके से डिजाइन किया गया है, मस्त दिख रहा है। साथ में यहाँ पे aura light and LED flash एक ही साथ में दिया गया है और प्यारा सा वीवो का ब्रांडिंग के साथ में जो बैक बॉडी का लुक्स है खूबसूरत लग रहा है। प्रीमियम लुक्स इसी smartphone की बैक बॉडी में दिया गया है, फ्लैगशिप लेवल की तरह ये smartphone दिखता है। इसके अलावा इसी smartphone के डिस्प्ले के बारे में बात करूं तो एक डिवाइस में अच्छा क्वालिटी का डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। 6.78 इंचेस का एमोलेड स्क्रीन है, 1 बिलियन कलर से 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट दिया गया है, 1300 निट्स टाइप का यहाँ पे पीक ब्राइटनेस है। फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में एमोलेड स्क्रीन है, 1080 टू 2400 का पिक्सल 88 पीपीआई डेंसिटी रखा गया है। तो देखा जाए एक बढ़िया क्वालिटी का डिस्प्ले है और इसमें स्कॉच सेंसेशन का प्रोटेक्शन भी दिया गया है। इसके अलावा परफॉर्मेंस के ऊपर बात करूँ तो डिवाइस में एट जीबी रैम है, साथ में एडिशनल एट जीबी रैम दिया गया है और डिवाइस में one twenty eight G B ROM and two fifty six G B ROM भी अवेलेबल है। और डिवाइस में जो चिपसेट दिया गया है प्रोसेसर वो भी काफी तगड़ा चिपसेट इसी smartphone में दिया गया है क्वालकॉम का। Qualcomm Snapdragon six gen one four N M base एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, two point two gigahertz clock speed के साथ में। डिवाइस में एड्रीनो सेवन वन जीरो जीपीयू दिया गया है और इसी smartphone में एंड्रॉइड वर्जन 14 दिया गया है, फनटच ऑपरेटिंग सिस्टम लेटेस्ट यहाँ पे 14 दिया गया है। तो ओवरऑल गेमिंग एंड स्पीड के मामले में काफी बढ़िया डिवाइस रहेगा, काफी सुपर फास्ट ये smartphone होगा। और डिवाइस की प्राइस रेंज के हिसाब से मेरे ख्याल से इससे बेटर चिपसेट इसी smartphone में होना चाहिए था, लेकिन डिवाइस में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन जैसा चिपसेट दिया गया है। तो प्राइस रेंज के हिसाब से मुझे खास करके जो यहाँ पे चिपसेट है, प्रोसेसर है, वो इतना बेटर नहीं लगा।
बाकी डिवाइस की बैटरी परफॉर्मेंस के ऊपर बात करो तो बैटरी काफ़ी अच्छा खासा दिया गया है, 5500 मिली एम्पेयर का बैटरी। जी हाँ, 5500 मिली एम्पेयर का बैटरी इसी smartphone में दिया गया है। साथ में 44 वाट का फ्लैश सपोर्ट भी दिया गया है, यानी काफ़ी तेज़ी तरीके से आप अपने डिवाइस को चार्ज कर पाओगे, लंबे वक्त तक चला पाओगे। तो overall performance gaming and speed के मामले में हो या फिर हैवी यूसेज के लिए बैटरी परफॉर्मेंस के मामले में हो, अब Vivo V thirty E smartphone काफ़ी बढ़िया smartphone यहाँ पे लग रहा है भाई साहब। इसके अलावा इसी smartphone की जो यहाँ पे सिक्योरिटी सिस्टम है उसमें हमें फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है, फेस अनलॉक है, पिन पैटर्न का ऑप्शन भी अवेलेबल है। जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है, डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। चलिए यहाँ पे सेट करते हैं और देखते हैं किस तरीके से काम करता है। और यहाँ पे देखिए फिंगरप्रिंट स्कैनर हमने यहाँ पे सेट कर दिया है और यहाँ पे सेट हो चुका है और फिंगरप्रिंट स्कैनर कितना फास्ट काम करता हुआ नजर आ रहा है देखिए। और फेस अनलॉक से भी डिवाइस को अनलॉक कर पाओगे, वो भी ऑप्शन अवेलेबल है इसमें। और इसके अलावा इसी smartphone की कैमरा स्पेसिफिकेशंस के ऊपर बात, इसमें 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, 50 मेगापिक्सल। क्या मस्त फोटोग्राफी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। देखिए इसी smartphone के साथ मैंने काफ़ी सारा फोटोज क्लिक किया है एंड डिवाइस की जो यहाँ पे कैमरा रिजल्ट है, आउटपुट है, बहुत ही अच्छा है। डिवाइस की जो प्राइमरी कैमरा है वो भी 50 megapixel O S optical image stabilization के साथ में 50 मेगापिक्सल का कैमरा है, अपर्चर एफ वन पॉइंट एट के साथ में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है और इसी smartphone में 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। जो यहाँ पे rear camera and selfie camera के साथ में यहाँ पे फोटोग्राफी हमें देखने को मिल रहा है, बहुत ही अच्छा है Vivo V thirty E five G smartphone की। अब चलिए फिलहाल बात करते हैं इसी smartphone की प्राइस के बारे में। क्या है Vivo V thirty E five G smartphone की प्राइस? एक प्रीमियम दिखने वाला smartphone, खूबसूरत smartphone, इतना अच्छा लग रहा है, फ्लैगशिप लेवल के डिवाइस देखने में लग रहा है। और इसी smartphone की प्राइस है only twenty seven thousand nine hundred ninety nine rupees, twenty eight thousand believe नहीं हुआ था कि अट्ठाईस हज़ार का डिवाइस है। ट्वेंटी एट थाउजेंड में आपको eight G B one twenty eight G B variant मिलता है और eight G B two fifty six G B variant का प्राइस है twenty nine thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट थर्टी थाउजेंड का ये smartphone है। तीस हज़ार में आपको आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी वेरियंट मिलता है। तो ये था दोस्तों Vivo V thirty E five G smartphone के unboxing और इसी smartphone के बारे में उम्मीद है आप सबको ये video जरूर पसंद आएगा। अगर आपको ये video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिए गए व्हाइट बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इस video को जरूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड जय हिंद।